कि अगर आपके पास एक एनक्लोज्ड फ्लूइड है, बंद फ्लूइड है, हर तरफ से बंद है इस कंटेनर के अंदर, और अगर आप यहाँ पे कहीं पर प्रेशर बढ़ाएँ तो वो प्रेशर, जैसे 10 पास्कल बढ़ा दिया आपने, तो वो प्रेशर यहाँ पे, यहाँ पे, यहाँ पे हर जगह पर 10 पास्कल इक्वली डिस्ट्रीब्यूट हो जाएगा। ये नहीं कि यहीं पर किया तो यहीं प्रेशर जाएगा। तो अगर आपने एक जगह से प्रेशर बढ़ाया तो हर तरफ से प्रेशर इक्वली बढ़ना स्टार्ट हो जाएगा। उसने एक्सपेरिमेंट से ये समझाया कि उसने एक पिस्टन लिया और जिसका एरिया ए था, उसने और दो पिस्टन लिए, ए का एरिया ए बाई टू, ए का एरिया टू ए। तो उसने जब यहाँ प्रेशर बढ़ाया एफ बाई ए, तो उसको इस पिस्टन को रोक के रखना है क्योंकि प्रेशर यहाँ पे चला गया, तो उसको यहाँ पे फोर्स लगानी पड़ी एफ बाई टू और यहाँ पर लगानी पड़ी टू एफ, ताकि प्रेशर की वैल्यू हर पॉइंट पर एग्जैक्टली क्या आ गई, सेम। तो जहाँ एरिया ज्यादा था वहाँ ज्यादा फोर्स, जहाँ एरिया कम है वहाँ पर कम फोर्स लगानी पड़ी। ये प्रूफ था कि प्रेशर हर पॉइंट पर इक्वली क्या हो रहा है, डिस्ट्रीब्यूट। तो Pascal Law के अकॉर्डिंगली डेफिनेशन ये बनाई गई, it states that in an enclosed fluid, बंद फ्लूइड होना चाहिए हर तरफ से, if an increased pressure is produced in any part of the fluid then it, uh, then this change in the pressure is transmitted undiminished, बिना कम हुए, इन ऑल डायरेक्शंस। तो Pascal Law क्लियर है। और लास्ट एक लाइन में Pascal Law की एप्लीकेशन, लेकिन उससे पहले ये मार्क कर लें, इस चैप्टर में पानी की डेंसिटी नहीं गिवन होगी, आपको खुद याद करनी है। एसआई सिस्टम में 1000 है, सीजीएस सिस्टम में 1 है, ठीक। और ये याद रखें स्पेसिफिक ग्रेविटी, या लिख लें रिलेटिव डेंसिटी, ये लिख लें relative density always equal to density of body divided by density of water. ये काफी यूज होती है रिलेटिव डेंसिटी की डेफिनेशन, तो ये लिख लें रिलेटिव डेंसिटी या specific gravity is one and the same thing. तो प्लीज इस डेफिनेशन को लिख लें यहाँ पे, ठीक। क्या पॉइंट क्लियर है यहाँ तक? और last application of Pascal Law, इसमें यह बताया जाता है कि आप कम फोर्स लगा के भी एक बहुत बड़े ऑब्जेक्ट को ऊपर उठा सकते हैं, एक कार को भी उठा सकते हैं अपने हाथों से, सीधा नहीं उठाना, एक टेक्निक से उठाना है। आप एक पाइप लें, ये कार है या लोड है, बहुत भारी है, इसका एरिया बड़ा रखें, पिस्टन लगाएँ, एनक्लोज फ्लूइड लें, ऑयल है या फ्लूइड है, इनकम्प्रेसिबल है, इसको बीच में लें, पिस्टन यहाँ लगाएँ, यहाँ लगाएँ, यहाँ का एरिया छोटा रखें, यहाँ का एरिया बड़ा रखें। तो पास्कल ने यह कहा था कि जब आप यहाँ से प्रेशर लगाएँगे एफ बाय ए, तो यहाँ प्रेशर इक्वली डिवाइड डिस्ट्रीब्यूट हो जाएगा, कितना, एफ बाय कैपिटल ए।
तो आपने प्रेशर इतना लगाया एफ़ बाई ए यहाँ प्रेशर कितना हो गया एफ़ बाई ए और पास्कल क्या कहते हैं कि यहाँ से प्रेशर लगाया, यहाँ पे प्रेशर इक्वली ट्रांसफ़र हो गया। कर दिया ट्रांसफ़र। तो यहाँ से एक काम करते हैं, क्योंकि ये बराबर है capital F by small F cross multiply करके इसके इक्वल आ जाएगा। क्रॉस मल्टीप्लाई कर लिया। तो प्रेशर लेफ़्ट और राइट का सेम कर दिया। फ़र्क क्या डाला? सिर्फ़ एरिया में फ़र्क डाला। अब सोचो मैं यहाँ का एरिया राइट का एरिया वन थाउज़ेंड रखता हूँ और लेफ़्ट का एरिया सिर्फ़ टेन रखता हूँ। भाई एरिया का पिस्टन तो मेरे हाथ में है। तो एक बात बताओ कि जो फोर्स आएगी वो कितने टाइम ज़्यादा आएगी? हंड्रेड टाइम। तो अगर मैं टेन न्यूटन की सिर्फ़ फोर्स लगाऊँगा तो कार को फोर्स कितनी मिलेगी? एक हज़ार न्यूटन। तो दस न्यूटन की फोर्स से हज़ार न्यूटन का काम हो जाएगा। तो ये है Pascal Law और इसकी एप्लीकेशन। इस सिस्टम को क्या बोलते हैं? This is known as hydraulic lift. Hydraulic lift है, राइट? क्या ये पॉइंट क्लियर है यहाँ तक? तो प्रेशर का चैप्टर का कोई लेना देना नहीं है इलास्टिसिटी से, खत्म हो गया। अब ये नया चैप्टर, ऐसे पाँच चैप्टर कोई लेना देना नहीं है, दो दो लेक्चर में खत्म होंगे।